Hi everyone, Gillz Mentor के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका welcome करता हूं। Recruitment NOTIFICATION में आपके लिए बहुत ही अच्छी एक जानकारी लाया हूं कि जीआईसी ने एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी करके वैकेंसीज के बारे में अपडेट दी है। आप कब से फॉर्म भर सकते हैं, फॉर्म भरने की बिगनिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, फॉर्म फीस कितनी लगेगी, फिर आपका सिलेक्शन कैसे होगा, सिलेक्शन अगर रिटर्न से होता है तो उसका सिलेबस क्या होगा, और आप एग्ज़ाम सेंटर कहाँ कहाँ दे हो सकते हैं और आप एग्ज़ाम कहाँ देना चाहते हैं, कंप्लीट इस सेशन में आपको जानकारी देने वाला हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आप तक ऐसे ही सरकारी नौकरी के संबंधित अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे तो प्लीज़ आप इस चैनल को अभी से SUBSCRIBE करें और बेल बटन को जरूर प्रेस करें ताकि आप तक सबसे पहले इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दूसरी बात बताना चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा बच्चे कहते हैं सर हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आता, तो प्यारे दोस्तों आपको बताना चाहूँगा ऑफिशियली वेब्स आप हमारे यूट्यूब चैनल पर आएँ और दोबारा से बेल को प्रेस करिएगा, ठीक है, तो आपके पास वापस से नोटिफिकेशन आने शुरू हो जाएंगे। मैं आपको लेकर चलता हूँ ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर, वहाँ देखते हैं ज़्यादा जानकारी क्या है। दोस्तों GICI क्या है, general insurance corporation of India है। इसमें वैकेंसीज हर साल निकलती हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो 21/8 से आप अपने ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, 21/8 से अपने फॉर्म भर सकते हैं। 11 तारीख का आपकी लास्ट डेट होगी। इसी बीच में आपको पेमेंट करनी होगी, ठीक है। और आपका जो एग्जाम है दोस्तों वो बताना चाहूँगा कि एग्जाम आपका फिफ्थ अक्टूबर को दे रखा है, यानी 5 अक्टूबर को आपका एग्जाम होगा। और इसमें आपको दे रखा है कि downloading of call letter for examination, जो एग्जामिनेशन के संबंधित आपको कॉल लेटर है लगभग 10 दिनों के आसपास आपको इसके बारे में जानकारी दी जाएगी, ठीक है। जितने भी कैंडिडेट एस सी एस टी हैं, ओबीसी हैं, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं, आपको 23/9 से लेकर 26/9 के बीच में एक, जैसे आपको पता होता है कि ट्रेनिंग यानी जो प्री रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग है वो उसके संबंध में आपको जानकारी दी जाएगी। अब बात आती है कि इसमें कौन कौन फॉर्म भर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या क्या है, चेक कर लेते हैं। सबसे पहले 9 पोस्ट दे रखी है कि फाइनेंस अकाउंट अकाउंट्स के अंदर, जिसमें कैंडिडेट के पास बीकॉम की डिग्री होनी चाहिए, कम से कम 60% मार्क्स होने चाहिए। एससी, एसटी और बीसी इन सभी कैंडिडेट्स को 50%, 55% मार्क्स लाने जरूरी हैं, राइट। और इन्होंने कहा है कि या एनी जो इक्विवेलेंट इसके बराबर की कोई डिग्री हो, सेंट्रल गवर्नमेंट से कर रखी हो, तो वो कैंडिडेट भी फॉर्म भर सकते हैं। डिजायरेबल एडिशनल जो क्वालिफिकेशन है वो आपको चार्टर्ड अकाउंट दे रखा है, ठीक है। नंबर 2 पर बात करते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर के लिए 2 पोस्ट हैं जिनके लिए आपके पास बैचलर ऑफ टेक्नो माफ करना बीई होनी चाहिए, ठीक है, बीई होनी चाहिए, या कंप्यूटर साइंस में आपने डिग्री कर रखी हो या एमसीए कर रखा हो 60% के साथ में, और एससी एसटी कैंडिडेट और ओबीसी को 55% की जरूरत है। यहाँ पर डिजायरेबल की बात है तो स्किल सेट मेंशन बिलो होना जरूरी है। लीगल की बात करते हैं, 6 पोस्ट हैं, आपके पास एलएलबी की डिग्री होनी चाहिए, राइट, और आपके पास एलएलबी, एलएलएम का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। ऑटोमोबाइल इंजीनियर के लिए एक पोस्ट है, जहां तक आपके पास बात करते हैं डिग्री की तो आपके पास डिग्री ऑटोमोबाइल में होना बहुत जरूरी है, मतलब कि आपके पास बीटेक होना चाहिए। सिविल इंजीनियर में आपके पास सिविल में एक पोस्ट दे रखी है, तो इसमें भी आपके पास सिविल में बीटेक होनी चाहिए। और इसके बाद में इंजीनियरिंग दे रखा है तो उसमें 2 पोस्ट होनी चाहिए, ठीक है। और मैरीन इंजीनियरिंग में एक पोस्ट मांगी गई है। कंपनी जहां तक बात आती है सेक्रेटरी की 2 पोस्ट इसमें दे रखी है, राइट, और हिंदी में एक पोस्ट है, टोटल 25 पोस्ट की इन्होंने अपडेट आपके लिए दे रखी है।
जहां तक बात आती है कि फॉर्म भरने के साथ में आपका सिलेक्शन कैसे होगा, तो वो मैं आप सबको पूरी जानकारी आगे देने वाला हूं, राइट। ये देख सकते हैं आप, जनरल की 11 पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस में 2 हैं, एससी की 3 पोस्ट हैं, एससी की 2, एसटी की 2 हैं, ओबीसी की 7 पोस्ट हैं, पीडब्ल्यूडी 1 पोस्ट है, टोटल 25 पोस्ट की जानकारी आपको यहाँ पर दे रखी है। एज की बात करते हैं दोस्तों, तो 21 साल से लेकर 30 साल के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए। As per the rule regulation of government के द्वारा जो दे रखे हैं, 5 साल एस सी एस टी को है, ओबीसी को 3 साल का है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 10 साल की एज में छूट मिलने वाली है, राइट। अब आती बात कि यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए क्या है, तो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट भी यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप भरना इच्छुक समझते हैं अपने आप में तो आप जरूर फॉर्म भरिएगा। सेंटर की बात करते हैं प्यारे बच्चों, तो सेंटर जहां तक बात करते हैं कि जहां तक बात आती है कि चंडीगढ़ के आसपास है, हिमाचल है, हरियाणा है, पंजाब की बात है, तो आप यानी चंडीगढ़ में पेपर दे सकते हैं। यहाँ पर आपको जानकारी दे रखी है। और इसके अलावा जैसे पर्टिकुलर बात करते हैं स्टेट वाइज, अगर मैं आपको इसमें अलग से बात बताऊं तो यहाँ पर जैसे कि असम है, बिहार है, चंडीगढ़ है, यूटी झारखंड है, कर्नाटका, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और तमिलनाडु और इसमें यूपी और वेस्ट बंगाल, बाकी इसमें आप सेंटर देख सकते हैं। क्लियर है, ये आप सबके लिए अपडेट थी। अब आती बात की आपका सिलेक्शन कैसे होगा। मेरे प्यारे बंधु, आपका सिलेक्शन यहाँ पर दे रखा है कि specialist other than Hindi officer, मतलब हिंदी ऑफिसर के अलावा आपका सिलेक्शन क्या होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप अगर फॉर्म भरना चाहेंगे। जहां तक बात आती है कि टेक्निकल प्रोफेशनल जो knowledge test in the relevant discipline होगा, 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के होंगे। अब आता है कि पार्ट बी के अंदर test of reasoning 20 question 20 marks के होंगे। इसमें test of English language, general awareness and numerical ability का टोटल आपको 20 20 20 20 क्वेश्चन दे रखे हैं, 20 20 क्वेश्चन 20 20 मिनट के। क्लियर है। अब सी पार्ट या डिस्क्रिप्टिव होगा, ये टेस्ट इंग्लिश लैंग्वेज में होगा जिसमें आपको ऐसे या कोई भी प्रीसेस पूछी जा सकती है। 30 क्वेश्चन होंगे और इसमें आपको टोटल 3 क्वेश्चन मिलेंगे, 30 मार्क्स के क्वेश्चन मिलेंगे, बल्कि 3 क्वेश्चन मिलेंगे। ओवरऑल जहां तक बात करते हैं 150 क्वेश्चन है, 150 नंबर हैं और 123 क्वेश्चन है। ठीक है, हिंदी के लिए क्या होगा, हिंदी के लिए बस थोड़ा सा चेंजेस होगा इस सिलेबस में। जैसे कि आप देख सकते हैं PART-1 की बात करते हैं तो यहाँ पर technical professional knowledge test and relevant discipline, test of Hindi, English grammar, vocabulary plus knowledge of act and rules regarding officially language, जो इंप्लीमेंटेशन होगा 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के आएंगे मेरे प्यारे बंधुओं। ठीक है, रीजनिंग की बात है 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के, इसमें कि आपको जैसे हिंदी टू इंग्लिश में ट्रांसलेशन आएगा 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के और जनरल अवेयरनेस 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के, और आपको 50 नंबर का आएगा 5 जिसमें कि आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे। ये होंगे सिर्फ और सिर्फ हिंदी लैंग्वेज, ऐसे प्रीसेस यानी कॉम्प्रिहेंशन होगा एंड हिंदी इंग्लिश ग्रामर में आपको दिया जाएगा। 105 क्वेश्चन होंगे, 150 नंबर का होगा। पेपर में जानकारी यहां पर दे रखी है कि कम से कम मिनिमम 60% जनरल कैटेगरी को पेपर क्वालिफाई करना जरूरी है, 50% ओबीसी और एसटी और एसटी को क्लियर करना है। क्लियर है, ये आपके लिए टोटल इन्होंने जानकारी पहले से दे दी है। तो मैं आपको यही कहूंगा कि जो भी कैंडिडेट बैंकिंग एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है तो आप इसको मत हाथ से निकालिएगा, आप इसमें जरूर फॉर्म भरिएगा। ठीक है, अगर आप फॉर्म भरेंगे तो डेफिनेटली आप यहाँ पर अच्छे से अपना स्कोर बना सकते हैं, कोई बहुत मुश्किल टेस्ट ये नहीं होने वाला है।
अब बात आती अंत में आपको फीस कितनी भरनी है, तो यहाँ पर दे रखा है कि नॉन रिफंडेबल आपकी पाँच सौ रुपये होगी, जिसमें कि प्लस जीएसटी एटीन परसेंट आपको पे करना होगा, राइट। तो ये आप देख सकते हैं और ये आपके लिए जानकारी थी। आई थिंक आपको प्रॉपर समझ में आ गया होगा। अब बात आती है कि एस सी एस टी हैं, इसके अलावा जब फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट है आपको किसी प्रकार की कोई पे नहीं करनी है, ये आपको जानकारी दे रखी है। बाकी इसकी अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियली वेबसाइट पर जाएं और मैं ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आप डायरेक्ट क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी फर्दर ले सकते हैं। और मैं इस ऑफिशियली नोटिफिकेशन को भी अटैच कर दूंगा, जिससे कि आपको इसमें स्टडी करना बहुत ईजी हो जाएगा। आप सबने अपना बेशकीमती समय दिया, इसके लिए मैं आपको शुक्रिया करूंगा। मैं मिलूंगा नेक्स्ट अपडेट में, तब तक ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.